इधर शिमला के मिडिल बाजार में 18 जुलाई को एक रेस्टोरेंट में हुए विस्फोट एलपीजी गैस लीक होने के चलते हुआ था। फोरेंसिक रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है। इस हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई थी और तेरह अन्य घायल हो गए थे। इस रिपोर्ट से किसी भी साजिश की अटकलों पर पूर्ण विराम लगाया गया है, क्योंकि जांच में किसी विस्फोटक सामग्री का अवशेष नहीं मिला है। रिपोर्ट में कहा गया है कि विस्फोट स्थल पर डेटोनेटर या टाइमर जैसे विस्फोटक उपकरणों का कोई टुकड़ा नहीं पाया गया है। शिमला एसपी संजीव गांधी ने बताया कि मिडिल बाजार में जो धमाका हुआ था उसकी जांच के लिए एसआईटी का गठन किया गया था और इसमें फोरेंसिक एक्सपर्ट भी शामिल थे। धमाके के बाद स्पॉट पर बारीकी से जांच की गई और अवशेष इकट्ठे किए गए थे और मौके पर मौजूद लोगों के बयान भी लिए गए थे। और अब फोरेंसिक रिपोर्ट आई है जिसमें बताया गया है कि रेस्टोरेंट में धमाका गैस रिसाव के चलते हुआ था।
क्या कुछ रिपोर्ट में जो है खुलासा हुआ है?
ये जो मिडल बाज़ार में एक इंसिडेंट ब्लास्ट की रिपोर्ट हुई थी हाँ उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए हमने एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम कॉन्स्टिट्यूट की थी। उस टीम में हमारे जो मेन इन्वेस्टिगेटर्स हैं, जो डीएसपी हेडक्वार्टर और एडिशनल एसपी जो हमारे हेडक्वार्टर हैं हाँ इसके अतिरिक्त जो है हमने फॉरेंसिक एक्सपर्ट भी हमारी इस इन्वेस्टिगेशन टीम का इम्पोर्टेंट पार्ट रहे। हाँ जब ये इंसिडेंट हुआ था उसके इमीडिएटली बाद ही हमने इसमें फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स को इनवाइट किया था वो स्पॉट विजिट करने के लिए और उसके बाद भी वो लगातार हमारी इन्वेस्टिगेशन में शामिल रहे और हमें अपना जो एक्सपर्ट जो उनका ओपिनियन रहता है और गाइडेंस रहती है उस दिशा में हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। तो अभी फॉरेंसिक एक्सपर्ट की जो हमारी स्टेट फॉरेंसिक जो साइंस लेबॉरेटरी की जो रिपोर्ट है, उनकी रिपोर्ट हमारे पास आई और उस रिपोर्ट में जो प्रथम दृष्टया लग रहा था कि ये एक गैसियस ब्लास्ट है, एलपीजी से जो ब्लास्ट हुआ है उसके लीक होने से ब्लास्ट हुआ है, वो रिपोर्ट आई है और उसी के अनुरूप।